गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं Power Point Study. मेरा नाम है शशांक, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं Power Point Study में daily current affair, ठीक है। आज है 8 जनवरी, ठीक है, आठ है, आज है 8 जनवरी और हम पढ़ेंगे 7 जनवरी की daily current affair, ठीक है, ठीक है, 7 की daily current affair पढ़ेंगे, ठीक है। केंद्रीय मंडल, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा, किसके? केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा क्या किया गया? केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा उत्तराखंड के, किसके? उत्तराखंड के, उत्तराखंड के केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा उत्तराखंड में एक, एक परियोजना की शुरुआत, मतलब एक तरह से उत्तराखंड के उत्तराखंड के किस जगह पे? उत्तराखंड के धार, धरचुला में, ठीक है, उत्तराखंड के धरचुला में महा, महाकाली नदी पर, किसके? महाकाली नदी, कौन सी नदी? महाकाली नदी, महाकाली नदी पर क्या हो रहा है? उत्तराखंड के महाकाली नदी पर पुल बनाने के लिए, ठीक है, उत्तराखंड के महाकाली नदी पर पुल बनाने के लिए भारत और नेपाल के बीच क्या हुआ? समझौता। किस किस के बीच? किस किस के बीच? भारत प्लस नेपाल के बीच समझौता हुआ। क्या हुआ? भारत और नेपाल के बीच समझौता हुआ। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा बताया गया कि उत्तराखंड के धाराचूला, जो कि उत्तराखंड के धाराचूला जो कि भारत की सीमा और नेपाल की सीमा में लगता है, ठीक है, उसके महाकाली नदी बहती है, जिसके भारत, जिसके बीच पुल बनाने के लिए भारत और नेपाल के बीच क्या हुआ? समझौता ज्ञापन पर क्या हुए? हस्ताक्षर हुए। और इसी केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा, इसी में, इस केंद्रीय मंत्रिमंडल में, केंद्रीय मंडल द्वारा भारत और भारत प्लस तुर्कमेनिया, तुर्कमेनिया, तुर्कमेनिस्तान, सॉरी, तुर्कमेनिस्तान में, भारत और तुर्कमेनिस्तान में क्या हुआ के बीच एक समझौता, कौन सा समझौता हुआ? आपदा प्रबंधक समझौता हुआ। कौन सा? आपदा प्रबंधक, आपदा प्रबंधक, आपदा प्रबंधन समझौता हुआ इसी बैठक में, ठीक है। कौन से? भारत और तुर्कमेनिस्तान में किस चीज़ के ऊपर आपदा प्रबंधक के रूप में क्या हुआ, एक तरीके से इस चीज़ का क्या हुआ समझौता कि भारत और तुर्कमेनिस्तान में जो आपदा प्रबंधन क्षेत्र में क्या करेगा भारत तुर्कमेनिस्तान का क्या करेगा, सहयोग करेगा। किसमें? आपदा प्रबंधक क्षेत्र में कौन? भारत इसका सहयोग करेगा, ठीक है। श्रीलंका के, श्रीलंका के तिंकोमाली, तिंकोमाली के पूर्वी, के पूर्वी बंदरगाह जिला क्या है, जो श्रीलंका के त्रिंकोमाली के पूर्वी बंदरगाह पर क्या थे, द्वितीय विश्व युद्ध के, द्वितीय किसके, द्वितीय सेकंड वर्ल्ड वॉर के क्या भरे हैं, सेकंड वर्ल्ड वॉर के, सेकंड वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर के युग के क्या है, तेल टैंक, क्या है, तेल टैंक फॉर्म है, ठीक है, तेल टैंक फॉर्म है, तेल कौन से सेकंड वर्ल्ड वॉर के, सेकंड वर्ल्ड वॉर के युग के तेल टैंक फॉर्म में संयुक्त रूप से पुनर्विकास के लिए भारत के इसके साथ समझौता, किसके, इन टैंक के, के लिए के पुनर्विकास के लिए, पुनर्विकास के लिए किससे, भारत से क्या किया उन्होंने, पुनर्विकास के लिए भारत से समझौते पर हस्ताक्षर किए, भारत से समझौते पर हस्ताक्षर किसने किए, किसने किसने किए, श्रीलंका ने, ठीक है। श्रीलंका के त्रिकोणमाली के पूर्व बंदरगाह में सेकंड वर्ल्ड वॉर के तेल टैंक के फॉर्म पुनर्विकास प्लस भारत पुनर्विकास करने के लिए भारत के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। इसमें से निन्यानवे में से 85 अब श्रीलंका के नियंत्रण में होंगे। किसके? श्रीलंका के नियंत्रण में, ठीक है, नियंत्रण में होंगे। पहले किसके नियंत्रण में थे? ये पहले भारत के नियंत्रण में थे, अब किसके? श्रीलंका के नियंत्रण में होंगे। और यह नया समझौता किस पे आधारित है? यह नया समझौता, नया समझौता 2002 के समझौते मतलब कि इसमें बताया गया है कि ये नया समझौता 2002 के समझौते के आधार पर ही होगा, ठीक है। किसके द्वारा बताया गया है? ये श्रीलंका और भारत के दोनों के द्वारा बताया गया है कि जो अभी इसका बाद सब जो समझौता होगा वो इसके ही आधार पर होगा, ठीक है। किसके आधार पर होगा? 2002 के समझौते के आधार पर ही होगा, ठीक है। इसमें से निन्यानवे में से 85 किसके पास है? निन्यानवे से 85 टैंक हैंगे श्रीलंका के पास और बाकी जो है वो भारत पर है, जो पुनर्विकास के लिए भारत से समझौता किया है, ठीक है। इन टैंकों को ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के हैं, ठीक है। सेकंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी और नाइजीरियों के खिलाफ ये एक नाइजीरियों ने पूरी दुनिया को जीतने के लिए इस युद्ध को आ, क्या किया था, एक तरीके से संगठित किया था। जल जीवन मिशन के तहत किसके? जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान को, किसको? राजस्थान को, ठीक है। जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान को क्या हुआ? छः हजार आठ सौ बहत्तर दशमलव टू एट करोड़ रुपए की क्या हुआ? पेयजल की आपूर्ति योजना हुई। पेय जल आपूर्ति योजना, पेयजल आपूर्ति योजना के तहत किस मंजूरी दी, किसने? केंद्र ने मंजूरी दी कि जल जीवन मिशन के लिए राजस्थान में छः हजार आठ सौ बहत्तर दशमलव टू एट करोड़ रुपए की पेयजल के रूप में राजस्थान को दिए जाएंगे। इस मंजूरी में सत्ताईस जिलों में, कितने? सत्ताईस जिलों में, सत्ताईस जिले होंगे जिसमें तीन हजार दो सौ तेरह गांव, गांव के कितने? छः दशमलव फाइव सिक्स लाख से अधिक ग्रामीण लोगों को क्या मिलेगा? इस चीज़ का फायदा मिलेगा। कितने? सत्ताईस जिलों में तीन सौ, तीन हजार दो सौ तेरह गाँवों में छः लाख छप्पन हजार लोगों का, छप्पन हजार लोगों से ज़्यादा लोगों को क्या मिलेगा? इसमें फायदा मिलेगा। ये किसने, ये इन्होंने बताया है, ठीक है। एन एच पी सी लिमिटेड ने, एन एच पी सी लिमिटेड ने किसका? ओडिशा लिमिटेड द्वारा, एनएचपीसी ने उड़ीसा लिमिटेड के ग्रीन एनर्जी, किसके? Green energy development corporation, green energy development corporation corporation के साथ एक क्या किया? समझौता किया। किसने? एनएचपीसी लिमिटेड ने उड़ीसा के लिमिटेड, इसके अंदर आएगा green, G E D O C O L, ये होगा इसका form, short form, green energy, green energy development corporation, ठीक है, green green energy development corporation, ठीक है जी, अलग अलग होगा, ग्रीन एनर्जी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है। इसके द्वारा क्या किया इनने? एक समझौता, एक प्रमोट समझौता किया। कौन सा किया? प्रमोट समझौता, प्रमोटर समझौता किया, ठीक है। किसके द्वारा किया? एनएचपीसी लिमिटेड द्वारा उड़ीसा लिमिटेड में green energy green energy development corporation, ठीक है, इसके द्वारा एक प्रमोटेड समझौता हुआ। इसमें उड़ीसा, इसमें उड़ीसा, उड़ीसा के विभिन्न निका, निकायों पर, उड़ीसा के विभिन्न जल निकायों में, निकायों में कितने? 500 मेगावाट, कितनी? 500 मेगावाट की, 500 मेगावाट की फ्लोटिंग और फ्लोटिंग और फ्लोटिंग सौर, सॉरी फ्लोटिंग सौर परियोजनाओं, फ्लोटिंग फ्लोटिंग सौर परियोजनाओं का क्या होगा? उद्घाटन होगा। किसमें होगा? उड़ीसा के विभिन्न जल निकायों में 500 मेगावाट की फ्लोटिंग सौर परियोजनाओं का क्या होगा? उद्घाटन होगा, ठीक है, इस चीज को बताया गया है, ठीक है। क्या हुआ? फ्रांस ने, फ्रांस ने क्या किया? फ्रांस ने क्या किया? फ्रांस ने कुकुट, कुकुच के उपयोग में, किसके? कुकीज के उपयोग में, किसके? कुकीज के उपयोग पर फेसबुक, plus Google, Facebook और गूगल के ऊपर कितना, फेसबुक और गूगल के ऊपर 200 के ऊपर जुर्माना लगाया, ठीक है, जुर्माना लगाया, ठीक है, जुर्माना लगाया। किसे, कुकीज के उपयोग पर फेसबुक और गूगल पर इन्होंने जुर्माना लगाया। कितना लगाया, दो सौ सैंतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर, ठीक है, दो सौ सैंतीस मिलियन अमेरिकी डॉलर का भारी जुर्माना लगाया। और इसको यूरो, यूरो में कितने कहेंगे, दो सौ दस मिलियन यूरो के लगाया इनने जुर्माना लगाया, ठीक है। फेसबुक पर कितना, फेसबुक पर लगाया साठ मिली, साठ मिलियन यूरो का, फेसबुक पर कितना, साठ मिलियन यूरो। और जो बाकी बचा है वो किस पे लगाया, गूगल पर लगा दिया, ठीक है, इसका जुर्माना लगा दिया। क्यों लगाया गया, इनके कुकीज का उपयोग पर, मतलब इनका जो कुकीज के तौर पर जो अपने मतलब यूज़ करते थे उस चीज़ के ऊपर क्या किया फ्रांस सरकार ने, एक तरीके से इनको ये बताया कि आप ये हमारे देश की सभ्यता को ख़राब कर रहे हैं, ठीक है, कुकीज़ के उपयोग से आप हमारे यहाँ मतलब कुकीज़ का चलन बढ़ाने, मतलब अमेरिकी डॉलर, मतलब हम जैसे कुकीज़ का उपयोग करेगा तो वो अमेरिका से मंगाए, इस चक्कर में इन्होंने कुकीज़ के उपयोग पर फेसबुक और गूगल पर जुर्माना लगा दिया कि आप ज़्यादा प्रचार ही नहीं करेंगे तो हमारे यहाँ बिकेगा कैसे, ठीक है। पुदुचेरी में, कहाँ पे, पुदुचेरी में, पुदुचेरी में pm modi द्वारा, pm modi द्वारा इनके द्वारा क्या किया, पच्चीसवें, पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का मेजबानी, किसने, पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा, पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का क्या किया, एक तरीके से उन्होंने उद्घाटन किया। महोत्सव का क्या किया, एक तरीके से इन्होंने उद्घाटन किया, किया मतलब मेजबानी की। इसमें पुदुचेरी के उपराज्यपाल, इसमें उपराज्यपाल किसके, पुदुचेरी के उपराज्यपाल कौन थे, उपराज्यपाल कौन है, डॉक्टर तमिलई सई, तमिलई सई, ठीक है। और सुंदर रजन, सुंदर रजन ने पांच जन किसको <coughs> सुंदर राजन ने 5 जनवरी 2020 को 2022 को एनएच मतलब इस राष्ट्रीय युवा महोत्सव में क्या लिया, एक तरीके से भाग लिया और अनावरण में किया, ठीक है। इसका चीज़ का भाग लिया एक तरीके से अनावरण के पुदुचेरी के उपराज्यपाल डॉक्टर तम, तमिलिसाई सुंदर राजन ने, ठीक है, इस चीज़ का क्या किया, एक तरीके से उद्घाटन किया, ठीक है, और देखा कि मतलब ठीक है उसमें शामिल हुए और इस चीज़ को मतलब बताया कि हाँ ये चीज़ सही है और शुभारंभ करके इनका थीम का अवारण किया, मतलब इन्होंने थीम भी बताया, वो थीम के बारे में भी पता नहीं है। और यह कब से कब तक मनाया जाएगा? यह 12 जनवरी से 16 जनवरी 2022 तक इस चीज़ को मनाया जाएगा। एक तरीके से ये 12, 13, 14, 15, 16, 17, छः दिन के छः दिन में छः दिन के लिए ये मनाया जाएगा, ठीक है। भारतीय मानक ब्यूरो ने, किसने? भारतीय मानक ब्यूरो ने क्या किया? भारतीय नानक भारतीय मानक ब्यूरो ने पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्थापना दिवस, कौन सा? पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्थापना दिवस के रूप में मनाया। किसना? पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्थापना दिवस के रूप में मनाया। कितनी तारीख को? सात जनवरी को, इस पे छः जनवरी को, सॉरी छः जनवरी को इन्होंने कितनी? छः जनवरी को पचहत्तरवां राष्ट्रीय पचहत्तरवां राष्ट्रीय स्थापना दिवस के रूप में इन्होंने कितनी तारीख को मनाया? इन्होंने छः जनवरी को प्रस्तुति राष्ट्रीय उसके रूप में बनाया। भारतीय नौसेना ने, और अलग पॉइंट इसमें, भारतीय नौसेना द्वारा, भारतीय नौसेना ने अपने विमान वाहक पोतों के लिए, किसके? विमान वाहक पोतों के लिए उपयोग के लिए कितना समुद्र राइफल एम क्या भारतीय नौसेना है किसके? विमान वाहक पोतों के लिए, किसके? विमान वाहक पोतों के, विमान वाहक विमान वाहक पोतों के लिए इन्होंने क्या किया? राइफल एम का परीक्षण किया। क्या किया? जो भारतीय विमान वाहक में वाहक होते हैं पोत, उसमें मतलब ये लोग एक तरीके से सेना अपनी सेना में एक तरीके राइफल एम का परीक्षण कर रहे हैं इसमें विमान वाहक पोत में, कि इसमें लग सकती है, इसका परीक्षण में सफल रहेंगी तो इसमें भारतीय सेना की क्या होगी, शक्ति बढ़ जाएगी। इसमें राइफल विमान का परीक्षण, इसका परीक्षण कहाँ किया गया? गोवा। कहाँ किया? गोवा। गोवा के आईएनएस हंसा, गोवा के आईएनएस हंसा में इसका परीक्षण पर जो तट पर आधारित परीक्षण सुविधा है, ठीक है। इसमें गोवा के एनएस हंसा में क्या हुआ, इसका परीक्षण हुआ। किसका हुआ? विमान वाहक पर राइफल एम का परीक्षण हुआ, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड करें, जो लोग रह गए उन लोगों को भी ऐड कर दिए फ्रेंड्स।